Welcome back to my YouTube channel. My name is Ajit and you're watching me on English Learning Spot. तो आज मैं लेकर आया हूं आर्टिकल का कुछ ट्रिकी क्वेश्चंस जहां पर ये डिफिकल्टीज हो जाता है कि इसके पहले ए लगेगा या एन लगेगा। आज की वीडियो में आप सीखिएगा कि कैसे ए और एन डिसाइड होता है किसी भी वर्ड के पहले, और ये भी हम लोग सीखेंगे कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो ए और एन डिसाइड करता है। इससे आपको करेक्टली ए और एन लगाने में हेल्प मिलेगा। आइए हम लोग सीखते हैं। बोर्ड पर आप कुछ वर्ड्स देख रहे हैं लिखे हुए, इनका हम लोग फाइंड आउट करेंगे कि ए और एन कैसे लगता है। इन कुछ वर्ड्स में से आप लोग ईजिली जान जाइएगा कि ए और एन किस में लगेगा, बट कुछ वर्ड्स होंगे जो ट्रिकी होगा। और अगर कुछ ऐसे वर्ड जिसके पहले आप जानते होंगे कि ए या एन लगेगा बट उसका रीज़न नहीं जानते हैं, तो उसका रीज़न भी हम लोग सीखेंगे इसमें। तो आइए देखते हैं। First word boy, girl, apple, union, ये सारे वर्ड्स हैं। तो फर्स्ट का ये लेते हैं। किसी भी आर्टिकल को लगने के लिए कुछ बेसिक रूल हैं वो समझ लेते हैं। जैसे कि आर्टिकल्स जो लगता है ना वो हमेशा हमेशा नाउन से पहले लगता है। ये तो आपको आइडिया होगा, राइट? नाउन से पहले लगता है, यानी कि ये जितने वर्ड्स है क्या है, ये सारे नाउन हैं, राइट? अब ये हमको देखना है कि अगर नाउन से पहले लग रहा है तो जो भी आएगा वो यहां पर आएगा, जो कि आप लोग बचपन से पढ़ते आए हैं। पहला वर्ड है, इजी है, पहले ले लेते हैं बॉय। फर्स्ट लेटर को देखेंगे, फर्स्ट लेटर को देखने से पता चलेगा कि ए लगेगा एन। वो डिसाइड कैसे होता है, आप यहां पर देखिए तो वॉवेल कौन से होते हैं, ए ई आई ओ यू, और consonant B C D up to Z except these words. ठीक है, ये वॉवेल हो गए, ये कॉन्सोनेंट हो गए। अगर आप ध्यान दीजिएगा तो बी वॉवेल में नहीं आ रहा है, ये किस में आ रहा है, कॉन्सोनेंट में, तो ये हो जाएगा ए। कैसे ए हुआ, आइए देखते हैं। जब कोई वर्ड कॉन्सोनेंट हो तो ए लगता है, और अगर वॉवेल हो तो एन लगेगा। ये तो आप सीखे हुए बचपन में, इसलिए वो जो बी लेटर है पहला वो कॉन्सोनेंट फैमिली से है, इसलिए कॉन्सोनेंट के लिए ए हो गया तो बी के पहले ए लग गया। जैसे गर्ल, ये पहला वर्ड देखिएगा तो जी है, ए लगेगा। कैसे ए लगेगा, जी है कॉन्सोनेंट फैमिली से, कॉन्सोनेंट के लिए ए हो गया, इसलिए गर्ल के लिए ए लग गया, अ गर्ल। अब आ जाते हैं एप्पल, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है एप्पल, ना कि एप्पल, ठीक है, एप्पल ना कि एप्पल, एप्पल नहीं होता, हाँ एप्पल नहीं होता है, ये होता है एप्पल। तो ये देखिएगा तो ए से स्टार्ट हो रहा है, ए किसमें आ रहा है, ए ई आई ओ यू, ये वॉवेल है। वॉवेल के लिए क्या है, एन। बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि एप्पल के पहले एन लगता है, ठीक है। अगर आप देखिएगा क्रॉस चेक करने के लिए तो यहां पर मैंने दो रूल्स सेट किया हूं। लिखा हुआ to identify, to, to identify a और एन। तो पहला रूल के लिए हम लोग क्या देखेंगे, पहला रूल बोलता है चेक द फर्स्ट लेटर, ठीक है, first letter in a word, ये फर्स्ट लेटर हो गया ए, कहां पर, इन अ वर्ड। ये देखेंगे पहला लेटर, और क्या बोल रहे हैं यहां पर, whether it is from vowel family और नॉट, मतलब कि चेक करना है कि वॉवेल फैमिली से है कि नहीं। तो ए वॉवेल फैमिली से है, इसलिए क्या लग गया, वॉवेल के लिए एन लग गया। अब आते हैं दूसरे वाले पर, कौन सा है, इसको कहते हैं यूनियन। कैसे लिखते हैं हिंदी में, जो प्रोनाउंसिएशन करेंगे, यू नी यन, राइट, यूनियन। अब इसका पहला लेटर देखते हैं हम लोग। फर्स्ट रूल के अकॉर्डिंग पहला लेटर यू है। यू कहां से आता है, आपको वॉवेल वाले में से आता है, ये रहा यू, राइट। और वॉवेल के लिए क्या हो गया, एन। तो अगर आप एन लिखिएगा तो गलत है कि नहीं सही, ये हम लोग क्रॉस चेक करते हैं। अब देखिए किसी को, आर्टिकल्स को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग दो रूल लिखे, एक रूल तो हम लोग समझ गए, दूसरा रूल देखते हैं। दूसरा रूल बोलता है कि चेक द साउंड, बोल रहा है साउंड किसका, first letter in a word, यानी कि first letter in a word. पहले हम लोग वर्ड चेक कर रहे थे, अब इसका साउंड चेक करेंगे। तो साउंड चेक कीजिएगा तो यहां पर देखिए यूनियन लिखा हूं, यू कहां से आया, य से। अब ये साउंड कैसे पता चलेगा, अब साउंड को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए क्या है, नीचे देखिए साउंड के लिए जैसे स्वर अ आ ई अ तक, अगर ऐसे स्वर में जो भी साउंड आ रहा है वो क्या हो जाएगा, वॉवेल साउंड। अगर व्यंजन अगर क ख ग घ में से ज्ञ तक आएगा तो उसको बोलते हैं कॉन्सोनेंट साउंड। तो अब आइए देखते हैं यूनियन, यू कहां से आया, य से आया है, और य कहां आता है, क ख ग घ, तो क्या हो गया कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट के ए है तो यूनियन में क्या होगा, ए होगा, यानी कि अ यूनियन, एन यूनियन नहीं, राइट। तो ये डिफिकल्टीज हो जाता है बहुत लोगों को। तो आज इसका रीजन भी पता चल गया क्या, कि अगर फर्स्ट लेटर चेक करना है उसका साउंड किससे बिलोंग करता है, वॉवेल फैमिली से या फिर कॉन्सोनेंट फैमिली से। तो कॉन्सोनेंट फैमिली से बिलोंग करता है, इसलिए क्या हो गया ए, और कॉन्सोनेंट के हम लोग जानते हैं क्या होता है, ए। आइए अब नेक्स्ट देखते हैं एलिफेंट, ठीक है। अब इसका पहला लेटर, पहला लेटर ई है। अब ई किसमें आता है, ई इसमें आता है, ये वॉवेल हो गया, राइट। अब चेक करेंगे ई का साउंड, ई अ आ ई किसमें आ रहा, वॉवेल में। तो वॉवेल दोनों साइड से हो गया, तो ये वॉवेल एन हो गया, तो इसलिए एलिफेंट के पहले एन लग गया, राइट। अब देखिए ई से एलिफेंट बनता है, ई से ये लेटर भी बन रहा है, इसको भी अगर क्रॉस चेक करते हैं, इसको पढ़ते हैं यूरोपियन, ठीक है। तो ई साउंड है, ई कहां पर आता है, वॉवेल ये आता है। पहला रूल हम लोग क्रॉस चेक कर लिए कि जो फर्स्ट लेटर है वो ई है और वॉवेल से आता है। अब हम लोग सेकेंड लेटर देखेंगे, राइट। सेकेंड लेटर देखेंगे तो उसमें बोल रहा है कि साउंड चेक करने के लिए कि साउंड, साउंड कर रहा है कि नहीं कॉन्सोनेंट वाला और वॉवेल के लिए। तो अब इसका प्रोनाउंसिएशन जो होगा वो होता है यूरोपियन। अगेन यूरोपियन, इसका पहला लेटर देखिएगा यू है, यू यानी य, य कहां से आ रहा है, क ख ग घ से, तो क्या हो गया कॉन्सोनेंट साउंड, कॉन्सोनेंट क्या होता है यूज ए। तो देखिए यहां पर ई होने के बावजूद इसे हम लोग बोलते हैं अ यूरोपियन, राइट। तो जब ये अ यूरोपियन, यहां अ यूनियन, तो क्या हो रहा है, ये जो पहला रूल है लेटर्स चेक करने का वो फेल हो जा रहा है, यानी कि जो सेकंड रूल है साउंड का वो भारी पड़ रहा है, यानी कि ये रूल ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये रूल ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग इसे स्टार मार्क कर लीजिएगा। ऐसे तो हम लोग को दोनों रूल चेक करने हैं, ठीक है। जब भी ये लेटर आ रहा है वहां संभल जाइए, सोचिए कि नेक्स्ट स्टेप यानी कि सेकंड रूल से क्रॉस चेक करके पता करेंगे ए होगा या एन होगा, राइट। तो ये रूल याद कर लीजिएगा, दो रूल बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जब हम लोग दो रूल जान गए हैं तो हम लोग रिमेनिंग जो वर्ड्स हैं उसको सीखते हैं, जैसे अम्ब्रेला, ठीक है, बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं अम्ब्रेला एन होता है। अब कैसे होता है ये भी चेक कर लेते हैं हम लोग। First letter U, first letter U आपको वॉवेल साउंड, यू नहीं अ है, अम्ब्रेला है ना, अ, तो अ के लिए क्या आ जाएगा यहां पर अ आ, तो क्या हो जाएगा वॉवेल साउंड, लेटर भी वॉवेल है, वॉवेल के लिए हो गया एन, तो ये हो गया एन अम्ब्रेला। अब आते हैं इस वाले में, इसका सही प्रोनाउंसिएशन होगा यूनिवर्सिटी, अब देखते हैं पहला लेटर, पहला लेटर यू है तो क्या हो गया, वॉवेल, तो एन होना चाहिए, बट हमारे पास सेकंड रूल भी है। सेकंड रूल से देखेंगे साउंड यूनिवर्सिटी, तो किससे स्टार्ट हो रहा है, अगेन यू से। यू यानी य, य कहां से आया है, क ख ग घ, क ख ग घ मतलब कॉन्सोनेंट साउंड, कॉन्सोनेंट मतलब ए, तो क्या हो गया अ यूनिवर्सिटी, राइट, हो गया कि नहीं। अब आते हैं इस पर ईयर। अब जब इसको ईयर पढ़ते हैं तो पहला लेटर चेक करेंगे हम लोग, इसका जो प्रोनाउंसिएशन होगा ई ईयर, राइट। पहला लेटर ई है, ई किससे है, वॉवेल से। ई साउंड किससे आ रहा है, अ आ, ये भी वॉवेल, वॉवेल के लिए क्या होता है, एन, तो ये हो गया एन, राइट। ये तो बहुत अच्छे से सीख गए। अब आते हैं इस पर, इसको बहुत लोग प्रोनाउंसिएट करते हैं ईयर, राइट, सभी करते हैं ना आप लोग, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, कौन सी ईयर चल रहा है 2023, तो ईयर प्रोनाउंस करते हैं। अब जब वाई नहीं है तो अगर आपके पास सारा नॉलेज है तो आप क्या कीजिएगा, कहेगा बहुत मैं तेज हूं, अब मुझे पता चल गया है नॉलेज, आइडियाज भी है, तो मैं क्या करूंगा, अब मैं तेज हो गया हूं, इसलिए ये वाई जबकि किस फैमिली से है, कॉन्सोनेंट फैमिली से, तो लेटर से मुझे कुछ नहीं समझना, मुझे समझना किससे, साउंड से। सेकेंड रूल बोलता है साउंड चेक करने के लिए, तो ई जो आता है अ आ ई में आता है, ये वॉवेल साउंड हुआ, इसलिए हो जाएगा एन ईयर, जो कि गलत है। ठीक है, कैसे ये चेक करते हैं हम लोग। अब आ जाइए यहां पर, इसका जो सही प्रोनाउंसिएशन होता है वो होता है यर, राइट, इसका सही प्रोनाउंसिएशन होता है यर। तो ये देखिए य है, पहली बात की Y B C D consonant family से है, और जो फर्स्ट लेटर जो साउंड का है य, वो क ख ग से है, तो ये हो जाएगा अ यर, यानी कि अ यर सही होगा। तो इससे, इस वाले वर्ड से क्या पता चला सीखने को, ये सीखने को पता चला कि प्रोनाउंसिएशन सही होना चाहिए किसी भी वर्ड का, अगर आपको सही आर्टिकल लगाना है तो। इसीलिए प्रोनाउंसिएशन को बेहतरीन बनाना बहुत ज़रूरी है। आप ये रूल देख लिए, इससे पता चल गया कि कैसे आर्टिकल सेट करते हैं। दो रूल्स है यहाँ पर, ये दोनों रूल्स को आप नो नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट दो रूल्स हैं, और उन दोनों रूल्स को यहाँ डिफाइन करते हैं। इन दोनों के बेसिस पर हम लोग आर्टिकल्स बनाते हैं और इस तरीके से सही आर्टिकल का चयन हम लोग करते हैं। अगर इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के बीच ज़रूर शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर ऐसे ही वीडियो को देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल English learningspot को सब्सक्राइब कीजिए।